हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK 2020 YouTube channel की NCERT वीडियो सीरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। हमने हमारी GK 2020 YouTube channel पर NCERT वीडियो सीरीज स्टार्ट की है, जिसमें हम तीन सब्जेक्ट कवर करेंगे, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस। और फिलहाल हमने हिस्ट्री सब्जेक्ट स्टार्ट किया है। इसमें पहला टॉपिक है indus valley civilization, जिसका छठा पार्ट मैं आज आपके सामने रख रहा हूं। बड़े ही खूबसूरत तरीके से हमने आज का यह पार्ट तैयार किया है। क्वालिटी की दृष्टि से बेस्ट है यह वीडियो, आप लास्ट तक देखें और लास्ट में नीचे कमेंट सेक्शन में बताना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। लेकिन हम जल्द ही Part 5 का सुपर फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। तो कल हमने क्या पढ़ा था? स्थान और मिले साक्ष्य के संदर्भ में चन्हूदड़ो से लिपस्टिक के साक्ष्य मिले हैं। क्या? चन्हूदड़ो से लिपस्टिक के साक्ष्य मिले हैं और लोथल से पासा बोर्ड मिला है। यहाँ इमेज में आप देख सकते हैं, लोथल से पासा बोर्ड, लिपस्टिक के साक्ष्य मिले हैं चन्हूदड़ो से। और हड़प्पा से प्रसाधन बॉक्स प्राप्त हुआ है। और कल मैंने यह चारों क्वेश्चन बताए थे और यह चारों क्वेश्चन कल मैंने आपको बताए थे। कपास के साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? मोहनजोदड़ो से। हाथी का कपाल या तो हाथी की खोपड़ी कहां से मिली है? हड़प्पा से। और हाथी का दांत कहां से मिला है? लोथल से। यहां गलती हो सकती है कि हाथी की खोपड़ी कहां से मिली है? हड़प्पा से। हाथी का दांत कहां से मिला है? लोथल से। और मिस्र के लोग किसकी पूजा करते थे? नील नदी की देवी आइसिस की पूजा करते थे मिस्र के लोग। और मोहनजोदड़ो से एक कांस्य निर्मित नर्तकी की पक्की मूर्ति मिली है। इमेज में आप देख सकते हैं, मोहनजोदड़ो से एक कांस्य निर्मित नर्तकी की पक्की मूर्ति मिली है। और कोट दीजी नामक स्थान परिपक्व हड़प्पाई सभ्यता के चरण को प्रदर्शित करता है। तो यह स्थान का नाम भी याद रख लो कि कोट दीजी यह स्थान परिपक्व हड़प्पाई सभ्यता के चरण को प्रदर्शित करता है। और नहरों के अवशेष कहां पाए गए हैं? नहरों के अवशेष हड़प्पाई स्थल शोरतुगई अफगानिस्तान में पाए गए हैं। और अब स्टार्ट करते हैं पार्ट 6। तो वेलकम टू पार्ट 6। और यह छठे पार्ट में हड़प्पाई सभ्यता के कुछ महत्वपूर्ण स्थल है, उनके स्थान, खोजकर्ता कौन है, अवस्थिति मीन्स लोकेशन कहां मिला है और महत्वपूर्ण साक्ष्य कौन-कौन से मिले हैं, ऐसे फैक्ट को लेकर आज का यह वीडियो बहुत ही खूबसूरत तरीके से तैयार किया है। लास्ट तक देखने के बाद नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। सबसे पहला स्थल है हड़प्पा। हड़प्पा के खोजकर्ता कौन है? दयाराम साहनी। और हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने कब की? 1921 में। इमेज में आप देख सकते हैं, दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की।
किस साल में? 1921 में। और अवस्थिति मीन्स लोकेशन में आपको बताऊं तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर स्थित है यह हड़प्पा। तो दोस्तों यह सभी फैक्ट ऐसे है, किसी भी फैक्ट को उठाकर क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछ लिया जा सकता है। तो चलिए बताइए, हड़प्पा खोजकर्ता कौन? दयाराम साहनी। खोज कब की? 1921 में। और लोकेशन तो के पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मोंटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर स्थित है। और महत्वपूर्ण साक्ष्य कौन से मिले हैं? हड़प्पा से महत्वपूर्ण तीन साक्ष्य मिले हैं। एक, मनुष्य के शरीर की बलुआ पत्थर की बनी मूर्तियां कहां से मिली है? हड़प्पा से। अन्नागार और बैलगाड़ी के साक्ष्य भी मिले हैं हड़प्पा से। तो यह तीनों नाम याद रख लीजिए, मनुष्य के शरीर की बलुआ पत्थर की बनी मूर्तियां, अन्नागार और बैलगाड़ी के साक्ष्य हड़प्पा से मिले हैं। तो बताइए कि हमने बात की हड़प्पा की, हड़प्पा के खोजकर्ता कौन? आपने नाम याद रख लिया है, ओके। बताइए, सबसे पहले तो मुझे वर्ष बताइए, 1921 में दयाराम साहनी ने यह हड़प्पा की खोज की। किसने? दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की। और लोकेशन पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मोंटगोमरी जिले में किस नदी के तट पर स्थित है यह हड़प्पा? ओके, आपने याद रख लिया है, वेरी नाइस। रावी नदी के तट पर बसा हुआ यह हड़प्पा। और यहां आप मैप में देखिए कि यहां है यह इंडस रिवर, और इंडस रिवर की एक सहायक नदी है यह रावी, और रावी के तट पर बसा हुआ है यह हड़प्पा। ओके, आगे बात करें तो यहां से मिले कुछ महत्वपूर्ण साक्ष्य, मनुष्य के शरीर की बलुआ पत्थर की बनी मूर्तियां, अन्नागार और बैलगाड़ी। यह तीनों शब्दों को याद रखने के लिए मैंने एक ट्रिक्स बनाई है, आपको अच्छी लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा। कि हड़प्पा से मिले कुछ महत्वपूर्ण साक्ष्य, उनको याद करने के लिए यह ट्रिक्स कि हड़प्पा से मनुष्य बैलगाड़ी में अन्न लेकर आ रहा है। कहा? हड़प्पा से मनुष्य बैलगाड़ी में अन्न लेकर आ रहा है। और यहां हमें तीन शब्द याद रखने हैं, मनुष्य, बैलगाड़ी और अन्न। मनुष्य से बनता है मनुष्य के शरीर की बलुआ पत्थर की बनी मूर्तियां मिली है हड़प्पा से, बैलगाड़ी के साक्ष्य मिले हैं हड़प्पा से, और अन्न लेकर आ रहा है यानी कि अन्नागार भी प्राप्त हुआ है हड़प्पा से।
और अब दूसरा स्थल का नाम है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो का मीनिंग क्या होता है? मृतकों का टीला। लोथल का भी मीनिंग होता है मृतकों का टीला और मोहनजोदड़ो का भी मीनिंग होता है मृतकों का टीला। और मोहनजोदड़ो के खोजकर्ता कौन थे? राखाल दास बनर्जी। इमेज में आप देख सकते हैं राखाल दास बनर्जी ने 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज की। और यहाँ पूरे नगर के मैप को इमेज में आप देख सकते हैं, यह है मोहनजोदड़ो। किस नदी के तट पर बसा हुआ है? सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है और दो भागों में बटा हुआ है यह मोहनजोदड़ो। और यह दोस्तों अपर सिटी है और यह है लोअर सिटी। ओके, और इसका लोकेशन मैं आपको बताऊं तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। फिर से एक बार देख लो कि पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर यह मोहनजोदड़ो नामक शहर बसा हुआ था। खोजकर्ता कौन है? राखाल दास बनर्जी। खोज कब की? 1922 में। और मोहनजोदड़ो से कुछ महत्वपूर्ण साक्ष्य मिले हैं, यानी कि महत्वपूर्ण खोज की गई है। तो इतनी सारी खोज की गई है मोहनजोदड़ो से, सभी को याद कर लेते हैं। विशाल स्नानागार प्राप्त हुआ है, अन्नागार प्राप्त हुआ है, कांस्य की नर्तकी की मूर्ति भी प्राप्त हुई है, पशुपति महादेव की मुहर, दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति और बुने हुए कपड़े, यह सभी के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं मोहनजोदड़ो से। और यह सभी याद रखने के लिए भी मैंने एक बहुत ही खूबसूरत ट्रिक्स बनाई है, आगे मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन पहले आप मुझे बताइए कि मोहनजोदड़ो का अर्थ क्या होता है। ओके, आपने याद रख लिया है तो बताइए, मृतकों का टीला। क्या मोहनजोदड़ो का मीनिंग क्या होता है? मृतकों का टीला। खोजकर्ता कौन थे? राखाल दास बनर्जी। इमेज में आप देख सकते हैं राखाल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की है। और लोकेशन मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में किस नदी के तट पर यह मोहनजोदड़ो बसा हुआ है? ओके, सिंधु रिवर के तट पर। कहां? सिंधु रिवर के तट पर यह मोहनजोदड़ो शहर बसा हुआ है। और मोहनजोदड़ो से महत्वपूर्ण जो साक्ष्य मिले हैं वो हमने याद रख लिए हैं। विशाल स्नानागार, अन्नागार, कांस्य की नर्तकी की मूर्ति, पशुपति महादेव की मुहर, दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति और बुने हुए कपड़े, यह सभी के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं मोहनजोदड़ो से। और इमेज में आप देख सकते हैं यह है कांस्य की नर्तकी की मूर्ति और यह है दाढ़ी वाले पुरुष की पत्थर से बनी एक मूर्ति, वो भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। तो हमने जो ट्रिक्स बनाई है वो आप याद रख लीजिए।
और ट्रिक्स में एक सेंटेंस आपको याद रखना है, विशाल अन्न कपड़े में लेकर दाढ़ी वाले पशु को कांस्य में दिया। क्या? विशाल अन्न, विशाल अन्न कपड़े में लेकर दाढ़ी वाले पशु को कांस्य नामक जो बर्तन था उसमें दिया। फिर से एक बार ट्रिक्स पढ़ लेते हैं कि विशाल अन्न कपड़े में लेकर दाढ़ी वाले पशु के कांस्य, दाढ़ी वाले पशु को कांस्य के बर्तन में दिया। तो यहाँ जो मैंने आपको कलर कोड बताया है उनके जरिए मैं आपको अब समझाना चाहूंगा कि विशाल स्नानागार प्राप्त कहां से हुआ है? मोहनजोदड़ो से। अन्नागार भी प्राप्त हुआ है हड़प्पा से भी और मोहनजोदड़ो से भी। और बुने हुए कपड़े के साक्ष्य भी मिले हैं मोहनजोदड़ो से। दाढ़ी वाले, दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति भी मिली है मोहनजोदड़ो से। और पशु यानी कि पशुपति महादेव की मुहर और कांस्य की नर्तकी की मूर्ति भी मिली है मोहनजोदड़ो से। तो यह सभी दोस्तों ट्रिक्स के जरिए हमने आसानी से याद रख लिए। ट्रिक्स क्या है? विशाल अन्न कपड़े में लेकर दाढ़ी वाले पशु को कांस्य में दिया, कांस्य के बर्तन में दिया। ओके, और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और आंसर अब आपको पता चल जाएगा कि निम्न में से किसका अर्थ मृतकों का टीला होता है। मोहनजोदड़ो का मीनिंग होता है मृतकों का टीला। इमेज में आप देख सकते हैं। और यहाँ एक विशाल स्नानागार यानी कि ग्रेट बाथ भी मिला है, कहां से? मोहनजोदड़ो से। और दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति कहां से मिली है? दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति भी मिली है मोहनजोदड़ो से। दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति कहां से मिली है? मोहनजोदड़ो से। और निम्न में से कौन सा साक्ष्य मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है? तो यहां सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़ना होगा। कांस्य की नर्तकी की मूर्ति भी मिली है, बिल्कुल सही, जो ट्रिक्स में मैंने आपको बताया था। कांस्य की नर्तकी की मूर्ति, पशुपति महादेव की मुहर, दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति, यह सभी साक्ष्य मिले हैं मोहनजोदड़ो से। तो हमारा आंसर बन जाता है उपर्युक्त सभी। और जल्दबाजी में ऐसा ना हो कि हमने केवल एक ही ऑप्शन पढ़ लिया और आंसर शीट में हमने ऐसे राउंड कर लिया, तो हमारा यह आंसर गलत होगा और हो सकता है कि हमारे तैंतीस, जीरो पॉइंट तैंतीस परसेंट मार्क्स है वो माइनस हो जाए। अगला स्थल है सुतका गेंडोर। क्या? सुतका गेंडोर। तो सबसे पहले तो लोकेशन में मैं आपको बताना चाहूंगा कि सुतका गेंडोर है कहां पर। सुतका गेंडोर कल मैंने आपको दोस्तों बताया था कि हमारा जो हड़प्पा सभ्यता का भौगोलिक विस्तार है वो कहां कहां तक है? तो उत्तर में मांडा तक, उत्तर में मांडा तक, दक्षिण में दैमाबाद यानी कि महाराष्ट्र के दैमाबाद तक, पूरब में आलमगीरपुर तक और पश्चिम में लास्ट कौन सा स्थल है? सुतका गेंडोर, जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो सुतका गेंडोर के खोजकर्ता कौन? स्टीन। और स्टीन ने यह सुतका गेंडोर नामक स्थान की खोज कब की? 1929 में। और इसका लोकेशन मैं आपको बताऊं तो पाकिस्तान के दक्षिण पश्चिमी राज्य बलूचिस्तान में दास्ता नदी के किनारे पर स्थित है। फिर से एक बार कि पाकिस्तान के दक्षिण पश्चिमी राज्य बलूचिस्तान में दास्ता नदी के किनारे पर स्थित है यह सुतका गेंडोर। और महत्वपूर्ण खोज कौन कौन सी की गई है? हड़प्पा और बेबीलोन के बीच व्यापार का केंद्र बिंदु था। तो यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि हड़प्पा और बेबीलोन के बीच व्यापार का केंद्र बिंदु कौन सा शहर था? सुतका गेंडोर। ओके, तो बताइए सुतका गेंडोर के बारे में खोजकर्ता कौन थे? आपने याद रख लिया है तो बताइए स्टीन। कौन? स्टीन सुतका गेंडोर के खोजकर्ता। और खोज कब की? 1929 में। वेरी नाइस। और सुतका गेंडोर यहां आप देख सकते हैं मैप के जरिए कि यहां पर है यह पूरा जो इलाका है यह है indus valley civilization का। और मैंने आपको हाल ही में बताया कि उत्तर का लास्ट स्थान कौन सा है? मांडा। दक्षिण में है दैमाबाद, महाराष्ट्र में है। पूरब में है, पूरब में कौन सा है दोस्तों? आलमगीरपुर है। ओके, यहां पर नहीं दिखाया गया है आलमगीरपुर। और पश्चिम में है सुतका गेंडोर। आगे बात करें तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, निम्न में से कौन सा स्थान हड़प्पा और बेबीलोन के बीच व्यापार का केंद्र बिंदु था? ओके, हाल ही में हमने पढ़ा सुतका गेंडोर हड़प्पा और बेबीलोन के बीच व्यापार का केंद्र बिंदु था। यहां पर आप देख सकते हैं यह है सुतका गेंडोर। कहां पर स्थित है? पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत के दोस्तों किस नदी पर? नदी का नाम क्या था? नदी का नाम था, किस नदी का नाम है? दास्ता नदी के किनारे पर स्थित था सुतका गेंडोर। ओके, और अब बात करते हैं चन्हुदड़ो की। तो चन्हुदड़ो कहां पर है? पहले तो मैप में हम खोज लेते हैं चन्हुदड़ो कहां पर है। यहां पर है यह चन्हुदड़ो। क्या यह है चन्हुदड़ो? तो चन्हुदड़ो के खोजकर्ता कौन? चन्हुदड़ो की खोज एन जी मजुमदार ने की। किसने? एन जी मजुमदार ने 1931 में चन्हुदड़ो की खोज की। और लोकेशन के बारे में मैं आपको बताऊं, सिंधु नदी के तट पर सिंध प्रांत में, कहां पर? सिंधु नदी के तट पर सिंध प्रांत में स्थित है यह चन्हुदड़ो। फिर से एक बार मैप में हम देख लेते हैं कि चन्हुदड़ो किस नदी के तट पर है। चन्हुदड़ो सिंधु नदी के तट पर है। तो यहां पर लिखा है सिंधु। ओके, यह इसका पूरा मार्ग हो गया और यहाँ अरब सागर में यह नदी मिल जाती है। तो यहाँ सिंधु नदी के तट पर बसा हुआ है कौन कौन से, तो यहाँ जो आमरी है और यहाँ पर है चन्हुदड़ो, यह दोनों ऐसे हड़प्पाई स्थल है जो सिंधु नदी के तट पर बसे हुए हैं। और यहाँ से कुछ महत्वपूर्ण खोज की गई है, उनके बारे में मैं आपको बताऊं तो मनके बनाने की दुकानें, क्या मनके बनाने की दुकानें मिली है चन्हुदड़ो से। और बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पद चिन्ह, क्या बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पद चिन्ह भी प्राप्त हुए हैं चन्हुदड़ो से। तो यह दोनों साक्ष्य याद रख लीजिए कि मनके बनाने की दुकानें या बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पद चिन्ह कहां से मिले हैं, चन्हुदड़ो से मिले हैं। तो बताइए मनके बनाने की दुकानें कहां से प्राप्त हुई है, इसी तरह के ऑप्शन आपकी एग्जामिनेशन में सामने आएंगे। तो हमने बात की चन्हुदड़ो से मनके बनाने की दुकानें प्राप्त हुई है। और आगे बात करते हैं आमरी स्थल की। तो सबसे पहले यहां मैप में देखें कि आमरी, तो यहां चन्हुदड़ो की बात की तो यह है सिंधु रिवर, और सिंधु रिवर में यहां पर है तट पर बसा हुआ यह आमरी। तो आमरी के खोजकर्ता कौन, जिन्होंने चन्हुदड़ो की खोज की उन्होंने ही आमरी की खोज की, यानी कि एन जी मजुमदार ने 1935 में आमरी नामक यह हड़प्पाई स्थल की शोध की। और अवस्थिति यानी कि लोकेशन यह सिंधु नदी के तट पर है। और महत्वपूर्ण खोज यानी कि साक्ष्य कौन से मिले हैं, हिरन के साक्ष्य मिले हैं। दोस्तों यदि क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाए कि हिरन के साक्ष्य कहां से मिले हैं और ऑप्शन में है वो सुतका गेंडोर, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो या आमरी, तो हमारा आंसर होना चाहिए आमरी से हिरन के साक्ष्य मिले हैं। तो बताइए आमरी नामक सिंधु सभ्यता स्थल की खोज किसने की थी? आमरी नामक सिंधु सभ्यता स्थल की खोज किसने की थी? एन जी मजुमदार ने। विथ इमेज मैंने आपको बताया क्या एन जी मजुमदार ने यह आमरी नामक सिंधु सभ्यता स्थल की खोज की। और यहां मैप आया आ गया है, तो मैप में हम देख लेते हैं कि यह है सिंधु रिवर और यहां पर है आमरी, क्या यहां पर है आमरी। आगे बात करें तो एक और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एन जी मजुमदार ने किस सिंधु सभ्यता के स्थल की खोज महत्वपूर्ण योगदान दिया? किस सिंधु सभ्यता के स्थल की खोज में महत्वपूर्ण योगदान दिया? तो चन्हुदड़ो बिल्कुल सही, आमरी बिल्कुल सही। यह दोनों ऐसे महत्वपूर्ण सिंधु सभ्यता के स्थल हैं जिसकी खोज करने में एन जी मजुमदार ने महत्वपूर्ण योगदान दिया है।
तो जल्दबाजी में सिर्फ चन्हुदड़ो या आमरी हमें ऑप्शन नहीं पसंद करना है, लेकिन ए और बी दोनों आएंगे, तो हमारा आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी। ओके, और हिरन के साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? हिरन के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं आमरी से। ओके, वेरी नाइस। दोस्तों वाकई में आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं क्योंकि तकरीबन 4 से 5 घंटों की कड़ी मेहनत के बाद यह विथ इमेज इसी तरह का प्रेजेंटेशन बनता है, तो बदले में एक छोटी सी उम्मीद तो रखूंगा ही। चलिए आगे बात करते हैं कालीबंगन की। तो कालीबंगन के खोजकर्ता कौन थे? कालीबंगन की खोज अमलानंद घोष ने की थी। किसने? अमलानंद घोष ने 1953 में कालीबंगन की खोज की। और यहां मैप में देखिए कि कालीबंगन है कहां पर, तो यह है राजस्थान। क्या? यह है राजस्थान। और राजस्थान में यहां दोस्तों है कालीबंगन। और कालीबंगन के लोकेशन के बारे में मैं आपको बताऊं तो राजस्थान में घग्गर नदी के किनारे पर बसा हुआ है कालीबंगन। यहां से मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि कालीबंगन किस नदी के किनारे पर बसा हुआ एक हड़प्पाई सभ्यता का स्थल है? घग्गर नदी के किनारे पर। और यहां से कुछ महत्वपूर्ण जो साक्ष्य मिले हैं उनकी बात करें तो अग्निवेदिका, ये ऊंट की हड्डियां, लकड़ी का हल, यह तीनों साक्ष्य मिले हैं कालीबंगन से। और हमको पता है कि राजस्थान में एक बहुत बड़ा रेगिस्तान है जहां पर ऊंट पाए जाते हैं, तो ऊंट की हड्डियों के साक्ष्य भी मिले हैं कालीबंगन से। और कालीबंगन से निम्न में से कौन सा साक्ष्य प्राप्त हुआ है, इसी तरह का क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आए तो हमने पढ़ा कि अग्निवेदिका, ये ऊंट की हड्डियां और लकड़ी का हल, यह तीनों साक्ष्य मिले हैं कालीबंगन से, तो हमारा आंसर बन जाएगा उपर्युक्त सभी। और स्थल और खोजकर्ता के संदर्भ में कौन सा युग्म गलत है, यहां हमें ढूंढना है कि स्थल और खोजकर्ता के संदर्भ में कौन सा युग्म गलत है। मैंने वीडियो स्टार्ट किया तब से बता रहा हूं कि कौन से हड़प्पाई सभ्यता के स्थल की खोज किसने की है। तो आमरी की खोज एन जी मजुमदार ने की, बिल्कुल सही। मोहनजोदड़ो की खोज रखालदास बनर्जी ने की, बिल्कुल सही। यह है N G Majumdar, N G Majumdar ने आमरी की खोज की। यह है राखालदास बनर्जी, उन्होंने मोहनजोदड़ो की खोज की। और हड़प्पा, हड़प्पा की खोज की है दयाराम साहनी ने। यह है दयाराम साहनी जिन्होंने हड़प्पा की खोज की। और लोथल की खोज अमलानंद घोष ने की। यहां कुछ गलत है क्योंकि लोथल की खोज अमलानंद घोष ने नहीं की है, तो यहां हमें पता चल गया कौन सा युग्म गलत है। डी नंबर वाला जो युग्म है वो गलत है, तो हमारा आंसर बन जाता है ऑप्शन डी।
और यहां जिक्र किया गया है लोथल का। तो लोथल के खोजकर्ता कौन थे? एस आर राव। इमेज में आप देख सकते हैं एस आर राव ने उन्नीस सौ तिरपन में लोथल की खोज की। और इसका लोकेशन मैं आपको बताऊं तो गुजरात में कैम्बे की कड़ी के नजदीक भोगावो नदी के किनारे पर यह लोथल बसा हुआ है। और लोथल से जो कुछ महत्वपूर्ण साक्ष्य मिले हैं, यह साक्ष्य को याद रखने के लिए हमने एक ट्रिक्स बनाई है, मागो चावल अग्नि खेल। क्या? मागो चावल अग्नि खेल। और दोस्तों यहाँ जब हम बात कर रहे हैं लोथल की, तो लोथल की मैंने दो बार विजिट की है, मैंने वहां पर जाकर देखा है, यह सभी साक्ष्यों को मैंने देखा है। वहां एक अच्छा सा म्यूजियम भी बनाया गया है जहां पर कुछ महत्वपूर्ण साक्ष्य को रखा गया है। तो देखो कि लोथल से कौन-कौन से महत्वपूर्ण साक्ष्य मिले हैं। मानव निर्मित बंदरगाह, गोदीवाड़ा, चावल की भूसी, अग्निवेदिकाएं, शतरंज का खेल, यह सभी साक्ष्य मिले हैं लोथल से। लेकिन ट्रिक्स कौन सी याद रखनी है? मागो चावल अग्नि खेल। क्या? मागो चावल अग्नि खेल। तो मां बोले तो मानव निर्मित बंदरगाह, गो बोले तो गोदीवाड़ा, चावल बोले तो चावल की भूसी, अग्नि बोले तो अग्निवेदिकाएं और खेल बोले तो शतरंज का खेल। यह सभी साक्ष्य मिले हैं लोथल से। और भारत का सबसे प्राचीनतम बंदरगाह नगर कहा जा सकता है। क्या? भारत का सबसे पुराना पोर्ट सिटी हम कह सकते हैं लोथल को, जिसकी नगर रचना कुछ इस तरह की थी। और यहां मैं आपको साक्ष्य के बारे में बताऊं तो यह है मानव निर्मित बंदरगाह और यह है गोदीवाड़ा। ओके, तो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, मानव निर्मित बंदरगाह और गोदीवाड़ा कहां से प्राप्त हुआ है? लोथल से। कहां से? लोथल से। और पुरातत्वविद एस आर राव की अगुवाई में कई टीमों ने मिलकर उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ तिरसठ के बीच कई हड़प्पाई स्थलों की खोज की, जिनमें से बंदरगाह शहर लोथल के लोथल को भी शामिल किया गया है। तो हमें यह याद रख लेना है कि उन्नीस सौ चौवन से लेकर उन्नीस सौ तिरसठ तक बहुत से हड़प्पाई स्थलों की खोज की गई और लोथल की खोज किसने की है? एस आर राव की अगुवाई में इसकी खोज की गई है। और मोहनजोदड़ो की तरह लोथल का भी अर्थ होता है मुर्दों का टीला। क्या? मुर्दों का टीला। यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि किसका अर्थ होता है मुर्दों का टीला? मोहनजोदड़ो, लोथल, धोलावीरा या ए और बी दोनों। तो हमारा आंसर होना चाहिए मोहनजोदड़ो और लोथल, यानी कि ए और बी दोनों। तो यह मोहनजोदड़ो की तरह लोथल का भी अर्थ है मुर्दों का टीला। और खंभात की खाड़ी के पास भोगावो और साबरमती नदियों के बीच यह स्थित है लोथल। लोथल का लोकेशन याद रख लो कि एक तरफ है भोगावो रिवर, दूसरी तरफ है साबरमती रिवर, दोनों के बीच स्थित है यह बंदरगाह शहर लोथल।
अहमदाबाद से एक लंबी और धूल मिट्टी से भरी यात्रा के बाद सारगवाला गांव आता है, जहां लोथल का पुरातात्विक स्थल स्थित है। कहां? यह सारगवाला गांव पर यह लोथल नामक जो पुरातात्विक स्थल है वो स्थित है। और लोथल का अर्थ क्या होता है, मैंने आपको हाल ही में बताया, मृतकों का टीला। क्या? मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो और लोथल दोनों का मीनिंग होता है मृतकों का टीला। और लोथल कौन कौन सी नदियों के बीच स्थित है, तो मैंने आपको हाल ही में बताया, आपकी नजर स्क्रीन पर थी तो आंसर आपको पता है। बताइए लोथल कौन कौन सी नदियों के बीच स्थित है? एक तो है भोगावो, ओके, दूसरी है साबरमती, और साबरमती नदी के तट पर हमारे पूज्य बापू ने आश्रम की स्थापना की। और आगे बात करें लोथल की, तो यहाँ एक आयताकार बेसिन यानी कि डॉक यार्ड मिला है। यह आयताकार बेसिन यानी कि डॉक यार्ड मिला है यहाँ से 218 मीटर लंबा और 37 मीटर चौड़ा यह बेसिन चारों तरफ से पक्की ईंटों से घिरा हुआ है। क्या? चारों तरफ से पक्की ईंटों से घिरा हुआ है यह डॉकयार्ड। तो बताइए भारत का पहला बंदरगाह शहर कौन सा था जिसकी हम बात कर रहे हैं? क्या? लोथल भारत का पहला बंदरगाह शहर यानी कि भारत का पहला पोर्ट सिटी। और लोथल शहर दो हिस्सों में बटा हुआ था, एक ऊपरी हिस्सा यानी कि अपर टाउन और दूसरा निचला हिस्सा यानी कि लोअर टाउन। तो दोस्तों लगभग सभी हड़प्पा स्थल ऐसे हैं जो दो हिस्सों में बटे हैं, एक अपर टाउन और दूसरा लोअर टाउन। लेकिन कल ही मैंने आपको बताया था एक ऐसा शहर जो दो नहीं बल्कि तीन भागों में बटा हुआ है, जिसका नाम क्या है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। लोथल में मन के मोती बनाने वाले बेहद कुशल कारीगर थे। यहाँ आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के संग्रहालय में लोथल में मिले मोती मन के रखे गए हैं और इस म्यूजियम को भी मैंने देखा है। आगे बात करें तो सुरकोटदा, सुरकोटदा की खोज किसने की? जेपी जोशी ने 1964 में। किसने? जेपी जोशी ने सुरकोटदा की खोज 1964 में की। और कहां पर अवस्थित है? गुजरात में। और यहां मैप के जरिए मैं आपको बताना चाहूंगा तो हमारे भारत में सबसे ज्यादा यह हड़प्पाई सभ्यता के स्थल किस राज्य में मिले हैं? गुजरात राज्य में। और यहां पर है यह सुरकोटदा। क्या? यहां पर है सुरकोटदा।
और महत्वपूर्ण साक्ष्य कौन कौन से मिले हैं? तो कल ही मैंने आपको बताया था कि घोड़े के साक्ष्य कहां से मिले हैं। क्या घोड़े के साक्ष्य कहां से मिले हैं? सुरकोटदा से। और मनके के साक्ष्य भी सुरकोटदा से मिले हैं। और अब बताइए सुरकोटदा की खोज किसके नेतृत्व में की गई थी? J P Joshi. J P Joshi की अगुवाई में सुरकोटदा की खोज की गई थी। जे पी जोशी आपकी स्क्रीन पर है। और खोज कब की गई? 1964 में। आगे बात करें तो अगला स्थल है बनावली। और यहां मैप में देखिए कि बनावली कहां पर स्थित है। बनावली यह हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। कहां पर? हरियाणा के हिसार जिले में। और बनावली के खोजकर्ता कौन है? आर एस बिष्ट। यहां इमेज में आप देख सकते हैं आर एस बिष्ट ने 1974 में बनावली की खोज की, जिसका लोकेशन मैं आपको बताऊं तो हरियाणा के हिसार जिले में यह बनावली स्थित है। और यहां से कुछ महत्वपूर्ण जो साक्ष्य मिले हैं, कौन कौन से साक्ष्य मिले हैं? मन के जो हड़प्पाई पूर्व और हड़प्पाई संस्कृतियों के साक्ष्य भी बनावली से मिले हैं। और यहाँ मैप के जरिए एक और अच्छी बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि यहाँ बहुत से हड़प्पाई सभ्यता को, सभ्यता के शहर को चिन्हित किया गया है। और यहाँ पर स्थित है यह धौलावीरा, गुजरात में स्थित है। और यहाँ पर है राखी गढ़ी। तो जब तक राखी गढ़ी नहीं खोजा गया था तब तक हड़प्पाई सभ्यता का सबसे बड़ा साइट कौन सी थी? धौलावीरा। लेकिन अब पहले नंबर पर आ गई है राखी गढ़ी, हड़प्पाई सभ्यता की सबसे बड़ी साइट। दूसरे नंबर पर है धौलावीरा, पहले स्थान पर है राखी गढ़ी। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, बनावली किस राज्य में स्थित है? बनावली हरियाणा राज्य में स्थित है। किस राज्य में? हरियाणा में। और अब बात करते हैं धौलावीरा की। तो धौलावीरा को यूनेस्को द्वारा हाल ही में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। और धौलावीरा की खोज आर एस बिष्ट ने की। किसने? आर एस बिष्ट ने 1985 में धौलावीरा की खोज की, जिसका लोकेशन मैं आपको बताऊं तो गुजरात में कच्छ के रण में यह धौलावीरा स्थित है। और यहाँ से कुछ महत्वपूर्ण जो साक्ष्य मिले हैं वो है जल निकासी प्रबंधन और जल कुंड। दोस्तों एक रेगिस्तान है यह कच्छ, तो आपको अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि रेगिस्तान होने की वजह से यहाँ पानी की किल्लत होगी और इसीलिए पानी का प्रबंधन यहाँ पर किया गया है। कहाँ पर? धौलावीरा में। तो जल निकासी प्रबंधन और जल कुंड के साक्ष्य मिले हैं धौलावीरा से। इसी तरह आप यह मिले साक्ष्य को याद रख सकते हैं कि कच्छ का रण और यहाँ जल की बहुत ही किल्लत, इसलिए जल निकासी प्रबंधन और जल कुंड के साक्ष्य मिले हैं धौलावीरा से।
अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए, स्थल और अवस्थिति के संदर्भ में कौन सा युग्म गलत है? यहां हमें ढूंढना है कौन सा युग्म गलत है। चारों युग्म को ध्यान से पढ़ते हैं कि धौलावीरा गुजरात के कच्छ में स्थित है, बिल्कुल सही। बनावली हरियाणा के हिसार में स्थित है, बिल्कुल सही। और कालीबंगा राजस्थान में है, यानी कि यह भी सही है। तो यहां हमें पूछा गया है कौन सा युग्म गलत है, इनमें से कोई भी युग्म गलत नहीं है, तो हमारा आंसर बन जाता है ऑप्शन डी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो ठोको ताली, मींस इस वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों को इस वीडियो की लिंक शेयर करें। इसी तरह के नए वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। और वीडियो वाकई में आपको अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक करें। तकरीबन साढ़े चार घंटों की कड़ी मेहनत के बाद यह वीडियो बनकर तैयार हुआ है, तो बदले में एक छोटी सी उम्मीद है, वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों को इस वीडियो की लिंक शेयर करें। इसी तरह के नए वीडियो लेकर हम आने वाले हैं जल्द ही। हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस, यह तीनों सब्जेक्ट को हम कवर करेंगे। ओके, वीडियो अच्छा लगा है, थैंक यू सो मच यह वीडियो देखने के लिए। Good bye.